Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, मनोविज्ञान का ये पांचवा पार्ट होगा, जो अधिगम के नियम, अधिगम में उनका महत्व, थार्नडाइक लॉ, इस चैप्टर से संबंधित ये पांचवा पार्ट है। इसके पहले का चार पार्ट आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जाकर के देख सकते हैं। और अगर चैप्टर वाइज सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के सभी वीडियो देख सकते हैं, जो CTET, super TET, UP TET सभी परीक्षा के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। तो चलिए देखते हैं पांचवें पार्ट का आज का पहला प्रश्न। 141 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से यह किसने कहा है कि आदत एक प्रथागत व्यवहार, प्रतिमान, ज्ञानात्मक या संवेगात्मक प्रत्युत्तर है, प्रत्युत्तर के समय इसका अर्जन किया जाता है। तो ये किसका कोटेशन है? वेरी इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो ये आइजेंक ने कहा था, ठीक है। तो क्या ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। 142 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से आदत निर्माण, हैबिट फॉर्मेशन का सर्वाधिक जरूरी अंग कौन सा है? तो अभ्यास, हैबिट अभ्यास से ही, अर्थात आदत जो है अभ्यास से ही बढ़ता है। तो सर्वाधिक जरूरी अंग पूछा है तो आपका अभ्यास हो जाएगा सर्वाधिक जरूरी अंग आदत निर्माण के लिए, ठीक है। तो गए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। 143 नंबर प्रश्न है, पुनर्बलित प्रयत्नों की बढ़ती हुई संख्या के साथ आदत शक्ति बढ़ती है, लेकिन अधिगम जैसे जैसे पूर्णता की ओर बढ़ता जाता है वृद्धि की गति घटती जाती है, इसे कहा जाता है। तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसको ह्रासमान प्रतिगमन नियम कहा जाता है, ह्रासमान प्रतिगमन नियम कहा जाता है। प्रश्न को एक बार फिर देखिएगा, पुनर्बलित प्रयत्नों की बढ़ती हुई संख्या के साथ आदत शक्ति जो है बढ़ती बढ़ती जाती है, ठीक है। जब अब पुनर्बलन कोई बालक पाता जाता है तो उसकी आदत आदतों की संख्या वो उस क्षेत्र में बढ़ती जाती है, लेकिन अधिगम जैसे जैसे पूर्णता की ओर बढ़ता जाता है वृद्धि जो है, वृद्धि की गति जो है घटती जाती है, इसे जो है ह्रासमान प्रतिगमन का नियम कहा जाता है। तो क्या ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। 144 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से युग्मित नहीं है? नेगेटिव पूछा है आपसे प्रश्न। तो पावलोवियन अनुबंधन को जो है प्रतिवर्तित अनुक्रियाएं भी कहा जाता है, ये इसका उल्टा है। क्रिया प्रसूत अनुबंधन को नैमित्तिक अनुक्रियाएं भी कहा जाता है, ये इसका दूसरा नाम है। और प्रेक्षणात्मक अधिगम को संवेदिक पेशी कौशल कहा जाता है, तो ये इसमें सही नहीं है, ठीक है। संवेदी पेशी गामक अवस्था दूसरा हो जाता है और प्रेक्षणात्मक अधिगम जो है ये इससे संबंधित नहीं है। और अकर्म अकर्म प्रशिक्षण का दूसरा नाम है अनुक्रिया रोक लेना, ठीक है, अनुक्रिया रोक लेना ये इसका दूसरा नाम है। तो इसमें से नहीं पूछा है तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ग, प्रेक्षणात्मक अधिगम को और क्या कहा जाता है? तो अनुक्रिया ठीक है, अनुक्रिया अधिगम भी कहा जाता है। ये सम, सांवेदिक पेशीय कौशल इसको नहीं कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे गए ऑप्शन में सही हो जाएगा। 145 नंबर प्रश्न है, सीखने के पठार का उल्लेख सर्वप्रथम किसने किया था? तो सीखने का पठार का उल्लेख सर्वप्रथम किसने किया था? तो ब्रायन एवं हार्टर ने। ठीक है, ब्रायन एवं हार्टर ने, ये CTET में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। 146 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नैमित्तिक व्यवहार के बारे में सही है? तो नैमित्तिक व्यवहार लक्ष्य निर्देशित होता है, बिल्कुल सही। यह उत्पादित व्यवहार है, ये भी सही है। यह जिन परिणामों को उत्पन्न करता है उन्हीं के कारण ये घटित भी होता है, ये भी सही है। ठीक है, तो उपयुक्त में सभी जो है नैमित्तिक व्यवहार के बारे में सही है, तो घ ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। एक सौ सैंतालीस नंबर प्रश्न है, कार्य एक कार्य के सीखने का दूसरे कार्य के सीखने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। एक कार्य एक कार्य के सीखने का दूसरे कार्य के सीखने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो इस प्रशिक्षण स्थानांतरण को क्या कहते हैं? जैसे एक कार्य के सीखने पर दूसरा जो कार्य करते हैं उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो इस प्रशिक्षण को क्या कहते हैं, स्थानांतरण को क्या कहते हैं? तो इसके कहा जाता है शून्य प्रशिक्षण स्थानांतरण। मतलब कोई अगले, अगले कार्य में जो है कोई उसमें जो है बढ़ोतरी नहीं हुआ है, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, शून्य प्रशिक्षण स्थानांतरण हो जाएगा। तो ख ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। 148 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखना स्थानांतरण का प्रकार नहीं है? कौन सा Learning जो है स्थानांतरण का प्रकार नहीं माना जाता है? तो ये नगण्य जो स्थानांतरण होता है ये जो है Learning का प्रकार नहीं माना जाता है। धनात्मक माना जाता है, ऋणात्मक माना जाता है, शून्य माना जाता है। शून्य इधर धनात्मक, इधर ऋणात्मक, ठीक है, और इधर शून्य होता है। ये नगण्य, नगण्य स्थानांतरण उसका प्रकार नहीं है। ठीक है, एक सौ उनचास नंबर प्रश्न है, प्रभार प्रसार, ठीक है, प्रत्यय का प्रतिपादन किसने किया था? प्रत्यय का प्रतिपादक है प्रभार प्रसार प्रत्यय का प्रतिपादक किसने किसने किया था? तो ये थार्नडाइक महोदय ने किया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। थार्नडाइक द्वारा जो है प्रभार प्रसार प्रत्यय का सिद्धांत जो है प्रतिपादन किया गया था। ठीक है, तो घ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। 150 नंबर प्रश्न है, अंतर्दृष्टि का संबंध किससे है? तो अंतर्दृष्टि का संबंध किससे है? तो अंतर्दृष्टि का संबंध होता है बुद्धि से। ठीक है, अंतर्दृष्टि, अंतरात्मा जिसको हम कहते हैं, तो वो बुद्धि के द्वारा ही सृजित होती है। ठीक है, तो ग ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा।
एक सौ इक्यावन नंबर प्रश्न है, जब कोई पशु किसी उद्दीपक के प्रति उसी तरह की अनुक्रिया करता है जैसी वह किसी समरूप अनुबंधित उद्दीपक के प्रति करता है तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे सामान्यीकरण कहते हैं। ठीक है, मान लीजिए जब कोई पशु है उद्दीपक के प्रति उसी तरह अनुक्रिया करता है जैसे वह किसी समरूप अनुबंधित उद्दीपक के प्रति करता है, ठीक है, तो उसको जो है सामान्यीकरण की संज्ञा दी जाती है। तो घ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। एक सौ बावन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा निष्पादन वक्र, ठीक है, परफॉर्मेंस कर्व का प्रकार नहीं है? तो विरोधाभासी जो त्वरित वक्र होता है ये निष्पादन वक्र का प्रकार नहीं है, धनात्मक है, नकारात्मक है और अवग्रास, वही ना हम हम लोग पढ़े हैं पिछले क्वेश्चन में, जीरो और एक धनात्मक इधर ऋणात्मक, विरोधाभासी जो है नहीं होता है। ठीक है, एक सौ तिरानवे नंबर, एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन है, जब निष्पादन सीखने की उन्नति की रफ्तार शुरू में कम होती है और बाद में अधिक होती है। ठीक है, जब जैसे मान लीजिए कर्व है, शुरू में यहाँ क्या कहा है, जब निष्पादन सीखने की उन्नति की रफ्तार शुरू में कम होती है और बाद में अधिक हो जाती है तो वक्र आरंभ में मंद गति से ऊपर उठता है और बाद में जो है तेजी से ऊपर उठता है। तो इस प्रकार के वक्र को क्या कहा जाता है? तो इस प्रकार के वक्र को क्या कहा जाता है? तो धनात्मक त्वरित वक्र कहा जाता है। धनात्मक, जब कोई वक्र होता है, जब मान लीजिए बालक पढ़ना सीखता है तो धीरे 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 एक बार जब ऊपर बढ़ता है फिर जो है तब नीचे आता है, तब ये जो होगा आपका धनात्मक त्वरित वक्र हो जाएगा। ठीक है, एक सौ चौवन नंबर प्रश्न है, किसी अनुबंधन में अनुबंधन की शक्ति को अनुक्रिया दर से प्रदर्शित किया जाता है। किसी अनुबंधन में अनुबंधन की शक्ति को अनुक्रिया दर से प्रदर्शित किया जाता है, तो किस अनुक्रिया से प्रदर्शित किया जाता है? तो स्किनेरियन अनुबंधन में, ठीक है, इसके स्किनेरियन अनुबंधन में जो है इसको प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, तो क्या ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। 155 नंबर प्रश्न है, किसी पुनर्बलन अनुसूची में प्राणी की किसी उपयुक्त वांछित अनुक्रिया पर पुनर्बलन मिलता है और किसी वांछित अनुक्रिया पर पुनर्बलन नहीं मिलता है, तो किस अनुसूची के अंतर्गत आता है, ये पूछा है आपसे। तो ये आता है आंशिक पुनर्बलन अनुसूची के अंतर्गत। ठीक है, किसी पुनर्बलन अनुसूची में प्राणी की किसी उपयुक्त वांछित अनुक्रिया पर पुनर्बलन मिलता है और किसी वांछित अनुक्रिया पर पुनर्बलन नहीं मिलता है, किसी पे मिलता है किसी पे नहीं मिलता है, तो वहाँ पे आंशिक रूप से कहा, कह दिया जाता है। ठीक है, कि आंशिक रूप से दिया गया या आंशिक रूप से नहीं दिया गया, तो खैर ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। एक सौ छप्पन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कारक को मानव अधिगम को प्रभावित करने वाले व्यक्तिक कारकों के अंतर्गत रख, नहीं रखा जाता? यहाँ निगेटिव पूछा है, नहीं रखा जाता है।
तो सामग्री की अर्थपूर्णता ये व्यक्तिक कारकों की श्रेणी में नहीं रखा जाता है। पूर्व अनुभव, प्रेरणा, परिपक्वता ये जो है अधिगम को प्रभावित करने वाले व्यक्ति के कारकों में अंतर्गत इसको रखा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे गए ऑप्शन सही हो जाएगा, निगेटिव आपसे पूछा है। एक सौ सत्तावन नंबर प्रश्न है, कौन सा प्रबलक पलायन तथा परिहार अनुक्रियाओं की संभाव्यता को बढ़ाता है? कौन सा प्रबलक पलायन और परिहार अनुक्रियाओं की सब, संभाव्यता को बढ़ाता है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका जो ऋणात्मक प्रबलक होता है वो जो है अनुक्रियाओं की संभाव्यता को बढ़ाता है। ठीक है, तो ख ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। एक सौ अट्ठावन नंबर प्रश्न है, the behaviour of organise organise पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप लोग जानते होंगे स्किनर महोदय ने। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है, ये कई बार पूछा भी जा चुका है। तो ये स्किनर की पुस्तक है जो इन्होंने क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत भी दिया था। ठीक है, ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। एक सौ उनसठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा असत्य कथन है? असत्य पूछ रहा है। तो आकस्मिक सीखने में सीखने की क्रिया उस समय घटित होती है जब सीखी जा रही सामग्री पर ध्यान नहीं दिया जाता है, तो बिल्कुल सही है। थार्नडाइक के साहचर्यात्मक स्थानांतरण नियम के अनुसार कोई पुरानी अनुक्रिया किसी नए उद्दीपक के साथ ही उत्पन्न हो सकती है, तो ये भी सही है। सीखने के लिए प्रबलक का होना अनिवार्य है, तो गलत है। सीखने के लिए प्रबलक का होना अनिवार्य नहीं होता है। ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं है कि पुनर्बलन ही मिले तो प्रबलक ही मिले तभी तो सीखा जाए। ठीक है, घ नंबर है परिणामों का ज्ञान सीखने के में प्रेरणा का कार्य करता है, तो ये भी आपका सही है। तो यहाँ पे असत्य पूछा है तो गए ऑप्शन आपका असत्य हो जाएगा। ठीक है, 160 नंबर प्रश्न है, नैमित्तिक अनुबंधन में किस प्रकार की क्रियाओं का अनुबंधन होता है? नैमित्तिक अनुबंधन में किस प्रकार की क्रियाओं का अनुबंधन होता है? तो ऐच्छिक क्रियाओं का इसमें अनुबंधन होता है, तो क्या ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। 161 नंबर प्रश्न है, पुरस्कार का विधेयात्मक प्रभाव दंड के निषेधात्मक प्रभाव से प्रबल होता है, तो कम प्रबल होता है। ठीक है, यहाँ पे स्पेस है तो कम प्रबल होता है। ठीक है, पुरस्कार का विधेयात्मक प्रभाव दंड के निषेधा निषेधात्मक प्रभाव से कम प्रबल होता है। ठीक है, तो क्या ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। एक सौ बासठ नंबर प्रश्न है, स्किनर उन्नीस सौ अड़तीस में नैमित्तिक अनुबंधन संबंधी प्रयोग किस पर किया था? तो ये चूहा पर किया था, आप लोग जानते होंगे, तो खै ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। एक सौ तिरसठ नंबर प्रश्न है, ऐसे व्यवहार जो ज्ञात एवं निश्चित उद्दीपकों द्वारा होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ऐसे व्यवहार जो निश्चित उद्दीपकों द्वारा होते हैं, ज्ञात एवं निश्चित उद्दीपकों द्वारा होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं?
तो उन्होंने प्रतिकृत व्यवहार कहा जाता है, ठीक है, प्रतिकृत व्यवहार, इलेक्टेड बिहेवियर, ठीक है, तो गए ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ चौंसठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने नैमित्तिक अनुबंधन को समस्या समाधान माना है? तो ये मावरर ने, ठीक है, मावरर ने नैमित्तिक अनुबंधन को समस्या समाधान माना है, ठीक है, तो गए ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ पैंसठ नंबर प्रश्न है, अंतर्दृष्टि सिद्धांत का प्रवर्तक किसने माना जाता है? तो कोहलर को आप लोग जानते होंगे, अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत, ठीक है, तो ये कोहलर माने जाते हैं, तो गए ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ छियासठ नंबर है, निम्नलिखित युग्म में असत्य युग्म कौन सा है? तो निषेधात्मक पुनर्बलन, ये गाली देना बिल्कुल सही है। शारीरिक प्रेरक, तो निद्रा शारीरिक प्रेरक में आता है। बाह्य प्रेरक पुरस्कार हो जाता है। आंतरिक प्रेरक वेतन, तो ये गलत है, ठीक है, आंतरिक प्रेरक में वेतन नहीं आएगा, ठीक है, ये भी जो है वेतन जो है बाह्य प्रेरक में आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे असत्य पूछा है तो घ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है, आंतरिक प्रेरक जो है वेतन नहीं होता है, ठीक है। एक सौ सड़सठ नंबर है, निम्नलिखित में से किसने यह खोज की कि यदि कुछ प्रयासों में प्रबलन दिया जाता है वह कुछ में नहीं, तो अनुबंधित अनुक्रिया जो होती है सीआर का विलोप कठिन हो जाता है। तो ये हम्फ्री हम्फ्री ने कहा था, ठीक है, तो हम्फ्री ने ऐसा बताया था कि यदि कुछ प्रवासों प्रयासों में प्रबलन दिया जाता है वह कुछ में नहीं, तो अनुबंधित अनुक्रिया जो होती है जिसे सीआर कहते हैं का विलोप कठिन हो जाता है। तो ये ख ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ अड़सठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नियम दोनों प्रकार के अनुबंधनों प्राचीन व नैमित्तिक में कार्य करते हैं? प्राचीन व नैमित्तिक में कार्य करते हैं, तो ये समीपता का नियम जो है ये दोनों में कार्य करता है, ठीक है, तो क्या ऑप्शन सही हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। समीपता का नियम जो है वो प्राचीन और नैमित्तिक में दोनों में कार्य करता है, ठीक है। एक सौ उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, अंतर्दृष्टि के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो अंतर्दृष्टि उच्च पशुओं से संबंधित है, तो ये भी सही है। अंतर्दृष्टि सही प्रत्यक्षीकरण होता है, ये भी सही है। अंतर्दृष्टि में अनुक्रिया की त्रुटियों में धीरे धीरे कमी होती है, तो ये गलत है, धीरे धीरे कमी नहीं होती है, ठीक है। और अंतर्दृष्टि में अनायास बिल्कुल सही अनुक्रिया घटित होती है, ठीक है, तो ये आपका ये सही हो जाएगा। तो गए ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। असत्य पूछा है तो अंतर्दृष्टि अनुक्रिया में त्रुटियों में धीरे धीरे कमी होती है, ठीक है।
170 नंबर प्रश्न है, थार्नडाइक के किस नियम के अनुसार क्रिया की सफलता से संतुष्टि और असफलता से असंतुष्टि प्राप्त होती है? क्रिया की सफलता से संतुष्टि और असफलता से असंतुष्टि प्राप्त होती है। थार्नडाइक के किस नियम से? थार्नडाइक ने तीन प्राथमिक नियम दिए हैं ना, तत्परता, अभ्यास और प्रभाव, और पांच गौण नियम दिए थे। तो इसमें प्रभाव का जो नियम था, प्रभाव का नियम ये बताता था कि किसी क्रिया को करने में संतुष्टि, सफलता, किसी क्रिया की सफलता में जो है संतुष्टि मिलती है और असफलता में जो है असंतुष्टि प्राप्त होती है। ये प्रभाव का नियम बताता है। ठीक है, तो यहाँ पे गए ऑप्शन सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रहे महत्वपूर्ण तीस प्रश्न इस पांचवें पार्ट में। ठीक है, और इसके पहले का पार्ट आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, और जो चैप्टर वाइज वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के सभी वीडियो देख सकते हैं, जो आप सभी एग्जाम के लिए, सभी टेट परीक्षा के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।